वीडियो में बात कर लेते हैं Paras defence and space technology की। क्विकली एनालिसिस देख लेते हैं, चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो पारस डिफेंस में आप देख रहे होगे स्टॉक में यहाँ पे अपन को एक तेजी देखने को मिली है और यहाँ पे तेजी अपन को इसलिए देखने को मिली क्योंकि स्टॉक के कुछ समय पहले नतीजे रहे, इसीलिए सडन अप मूव चलते हुए नजर आ रहा है। ओवरऑल अगर आप देखें तो इसके पहले भी यहाँ पे स्टॉक ऑलरेडी बूम पे था, 14% रिटर्न दे चुका था। ये एक देखें तो अच्छी तेजी के साथ 29% रिटर्न दे गया। ऊपर के लेवल पे प्रॉफिट बुकिंग भी हुई है। एक नज़र पहले नतीजों पे डालते हैं। यहाँ पे देखें तो पारस डिफेंस में जो अपने रिजल्ट रहे हैं, सेल्स जो अपनी रही हैं 79.69 सीआर की रही हैं। लास्ट टाइम यही सेल अपनी 65.10 सीआर की रही थी। इसके बाद एक्सपेंसेस 67.44 सीआर की रहे, बिकॉज सेल्स बढ़ गई तो एज इट इज एक्सपेंसेस बढ़े हैं। यहाँ पे 47.90 के अपने लास्ट ईयर एक्सपेंसेस थे। ऑपरेटिंग प्रॉफिट इस बार 12.25 सीआर का रहा, लास्ट टाइम ये 17.20 सीआर का था। इसके बाद अदर इनकम आप देखें तो इस बार 5.51 सीआर की रही, लास्ट टाइम ये 0.75 लैक्स की थी, ठीक है, और सॉरी यहाँ पे 75 लैक्स की थी। इसके बाद आप देखें इंटरेस्ट की बात आती है तो यहाँ पे 2.26 सीआर का रहा, लास्ट टाइम भी 2.1 सीआर का था। तो यहाँ पे सब ठीक है, 2 या 3 सीआर की एक मॉडरेशन के साथ स्टॉक सारी चीज़ें चल रही हैं अपन को। प्रॉफिट बिफोर टैक्स की बात करें तो 12 सीआर के आसपास है, लास्ट टाइम भी ये 12-13 के बीच ही था। इसके बाद नेट प्रॉफिट इस बार थोड़ा कम हुआ, 9.60 सीआर करा, लास्ट ईयर ये 11.84 सीआर था। तो ईपीएस भी थोड़ा गिरा, 2.56 रुपीज़ का हो गया, लास्ट टाइम में 2.76 रुपीज़ का था। इन्वेस्टर्स पे अगर नज़र डालें तो एफ आई ने अपने जो स्टेक है काफ़ी कम कर दिए। लास्ट टाइम ये 0.49 था, इस बार 0.13 हो गया। डी आई ने अपना हल्का सा स्टेक बढ़ाया है, लास्ट टाइम 0.73 था और इस टाइम 2.75 था। तो यहाँ पे आप देखो तो सारी चीज़ें ठीक हैंगी, बट जो इंपॉर्टेंट आता है अपने के लिए कि स्टॉक में तेज़ी कितनी रहने वाली है। भले ही स्टॉक के थोड़ा सा नेट प्रॉफिट कम रहा, बट स्टॉक में तेज़ी देखने को मिल रही है। ओवरऑल आप देखें तो डिफेंस सेक्टर अच्छा बूम पे है, एच एल देख लो, बी डी एल देख लो, बी ई एल देख लो, सारी चीज़ें अपन को तेज तेज देखने को मिल रही हैं। इसके साथ अपन को जो प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली अपन को 886 से प्रॉफिट बुकिंग हुई और 859 के आसपास यहाँ कहीं स्टॉक क्लोज हो गया। अब ओवरऑल इन नियर टर्म में स्टॉक के लिए जो नेक्स्ट सेशन रहेगा उसमें अपना जो पहला target है वो 886 होगा और फर्दर इसके बाद जो फर्दर नेक्स्ट target होगा वो रहेगा 900 का साइकोलॉजिकल लेवल। और एक बार ही 900 अगर सस्टेन करता है तो यहाँ से आप 25-25 पॉइंट के आंकड़े बना लीजिए। 20-25 पॉइंट्स सफिशियंट है स्टॉक को ऊपर ले जाने के लिए। ये कुछ अपने मूव रहेंगे 20-25 पॉइंट्स के। तो आई होप ये आपको क्लियर होगा। ऐसे ऐसे करके स्टॉक 1000 भी जाएगा, वो तब की तब है। अब यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट है तो ये तो सारी अपनी रेजिस्टेंस हो गई। जो इंपॉर्टेंट है वो देखें कि ई एम एस के सपोर्ट बना रहा है स्टॉक। 20 डे ई एम ए से बाउंस बैक हुआ था यहाँ पे, और जब तक ये ट्रेंड लाइन पे सपोर्ट लेके जा रहा है स्टॉक इन नियर टर्म तब तक कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि इन नियर फ्यूचर आप देखें जब भी ऊपर से फॉल करेगा और ये ट्रेंड लाइन टूटेगी तब कोई दिक्कत आएगी। और अगर ये ट्रेंड लाइन नहीं टूट रही है तो स्टॉक आप ऊपर की रिटर्न एंजॉय कर सकते हैं। तो आई होप ये मैंने क्लियर कर दिया। अब बात आती है स्टॉक में सपोर्ट का होंगे तो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जो अपना नीचे की दिशा में पहले तो है 850 पे साइकोलॉजिकल लेवल। अगर इसके नीचे बाय एनी मीन्स नीचे जाता है स्टॉक तो अपना रहेगा नेक्स्ट सपोर्ट रहेगा यहाँ पे 825 पे, ये कुछ यहाँ कहीं आएगा। तो ऐसे कुछ अपने स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बन सकते हैं।
और ये सपोर्ट कोशिश करेगा ट्रेंड लाइन के ऊपर रहने की, क्योंकि ट्रेंड लाइन के ऊपर रहेगा स्टॉक में तो जाहिर सी बात है ऊपर से यहीं से फिर से एक अच्छी दे, तेजी देखने को मिलेगी। ये तो एक सडन अप मूव निकला, तो यहाँ पे आप देखो ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट भी होते हुए नजर आया एक तरह से। यहाँ पे आप देखो कुछ ये फॉर्मेशन बन रही थी यहाँ पे, ठीक है, और यहाँ पे एकदम से सडनली तेजी निकली, ये वी शेप की एक रिकवरी हुई अच्छी खासी, और यहाँ पे एक ब्रेकआउट भी हुआ ट्रेंड लाइन का। तो कल के दिन यहाँ पे एक माइनर पुल बैक बन सकता है, जहाँ पे फ्रेश एंट्रीज होंगी फॉर द नेक्स्ट सेशन। अगर पुल बैक नहीं रहता है तो ये रिटेस्टिंग के लिए नीचे थोड़ा आ सकता है, तो तैयार रहिएगा। जितना इस लाइन के आसपास मिल जाए सपोर्ट के पास उतना एक्यूमुलेशन के लिए सही रहेगा, क्योंकि स्टॉक ऊपर की दिशा डेफिनेटली निर्धारित करेगा। तो आई होप यहाँ पे मैंने सारी चीज़ें क्लियर कर दी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। This is me Shubham Yadav signing off.